आप लोग का स्वागत है कुमारी रिमा की रसोई में आज मैं कुछ नहीं तरीके का बनाने जा रही हूं रेस्पी वह दो मिनेट के अंदर में बन जाएगी आप लोग इसे इंजवाय कर सकते हैं पहले मैं मैं इंगो लूँगी उसे मैं कट करूँगी चक्को की सायता से आप कट कर लें और यह देखिए इधर मैंने अम्रूद लिये हैं कुछ छोटे वाले अम्रूद लिये हैं रेड वाली जो अम्रूद आती है वह और सफेद वाली जो आती है दोनों तरह का अम्रूद मैंने यूज किये हैं अब देख सकते हैं कि मैंने इसे कट कर लिए हैं आब मैं इसे निकालूंगी चप्पू की आहता से या आप चाहें तो के स्पून का यूज़ कर सकते हैं इसे निकालने के लिए अब देख सकते हैं इसको आप ऐसे नीकाल ले देखिए इस तरह से यह बहुत अच्छे से निकल जाते हैं इसी तरह काट करके मैंगो को डाल ले मैंने रांड सेफ में और अमरूद को भी मैंने कट इसको इसके ऊपर डालते जाएं, आप देख सकते हैं, मैंने दोनों अमरूत का यूज किया है इसमें, आप भी इसी तरह करें, छोटी-छोटी अमरूत, बीच में आप डालते जाएं, यह बहुत ही मीठी और टेस्टी होती है, साइज में थोड़ा छोटा होता है, लेकिन खा भी सकते हैं देखिए कितनी यह स्पाइसी और सुंदर देखने में लग रहे हैं प्लीज आप भी बना अपने बच्चों को खिला है बहुत खुस हो जाएंगे यह इस तरह का खा करके जो बच्चे फुरूट से उतना पसंद रही करते हैं वह भी यह बहुत ही मज़े से खाए करेंगे और इंजवाय करेंगे कैसा लगा आप लोग को मेरी रेश्पी प्रीज आप लोग सेयर करें और कॉमेंट करें सब्सक्राइब करें थैंक्यू धन्यवाद